नमस्कार दोस्तों मद्द्रदेश को आज हम इस वीडियो में वर्स 1947 से लेकर 1956 के बीच के मद्द्रदेश की स्थिति को लेखें देखिए वर्स प्रदेश को पार्ठेश में बाठा पार्ठ बी और पार्ठ सी में बाठा पार्ठ जिसे कहा गया सेंट्र प्रोवेंस मतलब सीपी एंड बराव मतलब यहां पर अध्यार रखना है किसे मध्य प्रांथ कहा गया क्या कहा गया मध्य प्रांथ पार्ट B को मध्य भारत मध्य भारत पार्ट C को विंद प्रदीश पार्ट C को विंद प्रदीश पार्ट A की राध्धानी मध्य भारत की राध्धानी या सेंटर प्रोविंस की राध्धानी नाग्पुल को बनाया पार्ट B की मद भारत की राजधानी जो बनाए एक इंडोर जहांपर होलकरवस का शाषर था एक गौनियर जहांपर सिंधियावश का शाषर था यहांपर द्यादर रखना है सिंधियावश और यहांपर इंडोर में होलकर तो ये छेचे महा के लिए इनको दोनों को राध्धानी बनाएगा और पार्ट C की राध्धानी रीवा को बनाएगा तो आपको यहां से ध्यार रखना है कि पार्ट B, पार्ट A और पार्ट C एक रियासत अलगे पार्ट बनाए गया जिसका नाम रखा पार्ट C प्रथक भूपाल भूपाल रियासत को यहाँ पर ध्यान रखना है इसकी राज़ोने भी भूपाल बनाई है यह जो पार्ट A है इस पार्ट के C.M. पंडिक रविशंकर सुक्र है तो यह आपको ध्यान और यहां की राज़पाल जो है राज़पाल यह है टी रागविल रागविल बहुत इंपॉर्टेंट कोशन है यहां इंदोर वाले से यान रखना कि यह पश्षिन की बड़ी रियासत थी पश्षिन की बड़ी रियासते और इसके राज प्रमुख आपको याद है राज प और इसके सी एंग लीना धर लीना धर जोसी यह भी आपको यहां पर ध्यार रखना है एक्जाम में बहुत बार उच्छा जाएगा कि इस पश्चिपी बढ़ेगी आसर अतलब पार्ट बी की राजधानी क्या है और राजप्रम कौन कौन है यहां पर पार्ट सी राजधानी ल का जो राजप्रमुक है राजा मार्टंड मार्टंड देव सी हैं और आपको ध्यार रखना उपराज प्रमुक उपराज प्रमुक जो है यहां पर यादवेतर सी हैं यहां से कुर्शन पूछा जाएगा सीएव यहां के पूछे जाएगे सीएव दो अवधीश प्रताफ सी हैं और आपके उप सीएव उप सीएव जो है डिक्टी सीएव यहां पर उप सीएव उप मुक्य बत्री कामता प्रशाद से हैं तो आपको इस एक्जाम में आपके ए पॉस्टट रोसे के वाधिक मैं पार्ट सी धूपार्ट गूपाल के नवाब कि सब्सक्राइब SERब는지 कि ऑन बखालर के आपको यहां से धियान रखना है पाट A, पाट B, पाट C, पाट A की राधनी नागपुर पाट B की राधनी इंदोर पालियर पाट C की राधनी लीवा और प्रथक पाट C की राधनी भूपार्ण है यहां से एक कोर्ष्ण आपके एक्जाम में उचा जाएगा ठीक है आपको यादर मैं, धन्यार याद, धन्यार अंग.